हम यहां पर आज इखट हुए हैं वर्ल्ड स्टेंडर्स डे की जो सेलिब्रेशन चल रही है जो 14 अक्टोबर को होता है हमारा यहां पर आने का एक ही मकसद है कि हम बी आएस के साथ बहुत सालों से जुड़े हुएं क्यूंकि हम लोग कॉलिटी में हमेशा से बलीव करते आये हैं तो हमारा हमेशा यही हारे को एडवाइस रहेगा कि वह भी कॉलिटी की तरफ द्यान दे जो भी प्रॉड़क्ट बन रहे हैं या लोग खरीद रहे हैं तो कॉलिटी प्रॉड़क्ट ही खरीदें देखे आज कल वह जमाना तो चला गया है कि लोग आंके बंद करके प्र कॉलिटी प्रॉड़क्ट है सेकंडली हमारा जो यहां पर आज स्पॉंसर्शिप हमने इस प्रोग्राम की की है भी है के साथ मिलके तो यहां पर एक रैली होने वाली है जो कि आज अनतनाग जाएगी और कल इनको लदाक का टूर भी इनका है सहिचन तक उनको जाना है कॉलिटी रिलेटी जो भी मैसेज़ होंगी वो स्प्रेड होंगी और लोग को अवेर किया जाएगा कि देशुड ब्लीव इन कॉलिटी और देशुड फॉलो जो भी क्राइटेरियास ब्याइस के सच स्टनर्ड से उनको फॉलो करें यह जो इवेंट हमारा हुँ रहा है यह वर्ल्ड स्टनर्ड डे के लिए बी इस आम जनता में पब्लिक अवेरनेस के लिए हम यह कर रहे हैं क्रियेट इवेंट इसमें हम लोग विल बी स्केलिंग दी हाइट्स ओफ लदाक तिल सियाचन बेस कैम्प वी हाव टीम उफ 16 बाइक राइडर्स जो पूरे जोश के साथ इसके साथ हमारे साथ जुड़े हैं और यह हमारे अपने ही ऑफिसर्स हैं all these are our officers जो इसमें जुड़े हैं हम लोग BIS के जो standards हम लोग बनाते हैं we are the national standards body भारतिये मानकों की जागरुकता के लिए हम लोग एक साथ खड़े हुए हैं और 14 अक्टूबर जो विश्व मानक कि मैं अलग अलग पार्ट्स को टच करती वी जैसे बीश में कर्गिल वार ममोरियल हो गया कर्गिल का मेंस वह हो गया देन वील पास थ्रू लेह खरदूंगला पास नूब्रा वैली एंड सी आचन बेस कैम्प पे हम इसको वहां तक पहुंचें एंड रिटरंजन मैं सोते हैं उस पर आयसाई मार्क आप सब लोग देखते आयोंगे बच्पन से हमारा यही अनुरोध है कि आयसाई मार्क वाली चीज़ें खरीदें सोना जो हॉल मार्क जिस पर निशान होता है वो भी बिया ज्वारा ही दिया जाता है आप जब जोईलर के पास जाएं तो आप हॉल मार्क वाली चीज़ों पर स्ट्रेस करें और क्वालिटी को बढ़ावा दें